हेलो दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल लॉस्टडी पर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बिल आइकॉन को प्रेस करें ताकि इस चैनल की नई अपडेट आप तक सबसे पहले पहुँचे और इस वीडियो को भी लाइक शेर और कमेंट करें तो बिना देरी कि ये वीडियो को शुरू करते हैं हेलो दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं माधिस्थम क्या है यह कितने प्रकार का होता है माधिस्थम क्या है यह कितने प्रकार का होता है इसके लाभूं का संक्षेप में लेक कीजिए What is arbitration? What are the kinds of arbitration? Discuss and breathe the advantage of arbitration. माध्यस्थम विवादों के निप्टारों का एक सुलब एवं सर्लतम मंच है. माध्यस्थ के माध्यम से विवादों के निप्टारे की प्रथा अत्यंत प्राचीन है. अतीत में जब गाउं में कोई भी विवाद उत्पन होता था तो उसे पंचों के माध्यम से हल किया जाता था. ऐसे पंच गाउं के प्रतिष्थित व्यक्ति होते थे और उन पर पूरा भरोसा एवं विश्वास किया जाता था. उनका निर्नय सभी पर आबद कर होता था. कालांतर में इसी प्रत्था को हमने विधी का स्वरूप प्रदान किया और यह आबिट्रेशन के नाम से जानी जाने लगी. इतना ही नहीं, जिनेवा अभिस्मय, 1927 एवं निव्योक अभिस्मय, 1958 के अंतरगत इसे अंतर राष्ट्रिय स्वरूप प्रदान किया गया. माध्यस्थम क्या है? माध्यस्थम से अभिप्राय दो या दो से अधिक पक्षकारों द्वारा अपने विवादों का माध्यस्थ, आबिट्रेटर, नामक एक तीसरे व्यक्ती को निर्नय के लिए सुपुर्द्या संदर्वित करने से है, जो विवादों का निर्नय न्यायक तौर पर करता है. दूसरे शब्दों में यह कहा जा सकता है कि जब दो पक्षकार अपने विवादों को अन्य व्यक्ती की मध्यस्थता से निर्नीत कराने का करार करते हैं और जिसमें न्यायक दिनिर्मिय की समस्त आपचारिक्ताओं का पालन करना होता है, उसे माध्यस्थम आबट्रेशन कह उदाहरनार्त का ख, ग, एवं ग, मिलकर एक भागीदारी फम का गठन करते हैं और भागीदारी विलेख में यह खंड रखते हैं कि उनके बीच उत्पन विवादों का निप्तारा माध्यस्थम द्वारा कराया जाएगा, यह माध्यस्थम करार है, जॉन बी साउंडर्स के अनुसार, माध्यस्थम दो या दो से अधिक पक्षकारों के बीच विवाद या मत्भेद को दोनों पक्षकारों को न्याएक तोर पर सुनने के पश्चात निर्नए के बाल लिये ऐसे व्यक्ती या व्यक्तियों को किया गया संदर्भ, रेफिरेंस है जो सक्षम अधिकारि नियायाले नहीं है। माध्यस्थम अभिपरेत है जो चाहे स्थाई माध्यस्थम संस्था द्वारा किया गया हो या नहीं। आबट्रेशन means arbitration whether or not administered by permanent arbitral institution. लेकिन यह परिभाशा अपून, संक्षिप्त एवं अस्पष्ट है. वस्तुतह यह माध्यस्थम शब को परिभाशित ही नहीं करती है। माध्यस्थम की उपरोक्त परिभाशाएं ही उप्यूक्त हैं और इन परिभाशाओं के अनुसार। नहीं है। तथा 6. माध्यस्थ द्वारा विवादों का निप्तारा दोनों पक्षिकारों को न्याइक तोर पर सुनने के पश्चात किया जाता है। माध्यस्थम के प्रकार। माध्यस्थम तीन प्रकार के होते हैं। एक व्यक्तिगत अथ्वा घरेलू परसनल और डुमेस्टिक आबट्रेशन। दो सामविदेक अर्थात कानूनी स्टाचिटरी आबट्रेशन तथा। तीन अंतरराष्ट्रिय इंटरनाशनल आबट्रेशन। एक व्यक्तिगत अथ्वा घरेलू माध्यस्थम। माध्यस्थम का यह सर्वादिक प्रचलित प्रकार है। इसमें दो या दो से अधिक पक्षकारों द्वारा अपने विवाद या मतभेद को निर्ना हेतु माध्यस्थम अधिकरन आबट्रल ट्राइब्यूनल को संदर्वित किया जाता है। माध्यस्थम एवं सुलाह अधिनियम, 1996 में व्यक्तिगत या घरेलू माध्यस्थम की परिभाशा नहीं दी गई है। अधिनियम में अंतरराष्ट्रिय वानेजीक माध्यस्थम की परिभाशा दी गई है. इस परिभाशा के आधार पर व्यक्तिगत या घरेलू माध्यस्थम को परिभाशत किया जा सकता है. इसके अनुसार ऐसा माध्यस्थम जो अंतरराष्ट्रिय माध्यस्थम नहीं है, वह घ घरेलू domestic arbitration है। घरेलू माध्यस्थम में दोनों पक्षकार भारतिय नागरिक होते हैं। ऐसे व्यक्ती विदिक व्यक्ती legal person भी हो सकते हैं। जैसे company निगमादी। Cole India Limited बनाम Canadian Commercial Corporation A.I.R. 2012 कलकता 92 के मामले में कलकता उच्च न्यायाले द्वारा यह हभी निर्धारित किया गया है कि विदेश में दिया गया पंचाट यद यपी धारा 44 के अंतरगत विदेशी पंचाट हो सकता है तथा पी वह घरेलू पंचाट भी कहला सकता है यदि वह ऐसे क परार का भारतिय विधी तथा लोकमीती के विरुद्ध नहीं होना चाहिए। जालन करना होता है जैसे माध्यस्थों की नियुक्ती, माध्यस्थम का स्थान, पंचाट देने की समयावधी, पंचाट का प्रवर्तन, माध्यस्थम कार्यवाहियों पर लागू होने वाली प्रक्रिया माध्यस्थ का शुलकादी। ऐसे माध्यस्थम को सामविदेक Statutory Arbitration पक्षकार सामविदेक उपढ़ों का अनुसरन करने के लिए आबद होते हैं. सामान्यतय सहकारी समितिया अधिनियम, कंपणी अधिनियम, विद्यूतापूर्ती अधिनियम आदी में सामविदेक माध्यस्थमों की व्यवस्था होती है. 3. अंतर्राष्ट्रिय माध्यस्थम अंतर्राष्ट्रिय माध्यस्थम का स्रिजन बढ़ते हुए अंतर्राष्ट्रिय व्यापार की देन है. संचार माध्यमों में अभिवृद्धी तथा राष्ट्रिय व्यापार नीती में उदारी करन के समावेश से. अंतरराष्ट्रिय व्यापार तथा वानिज्य में आशातीत वृद्धी हुई है। अंतरराष्ट्रिय वानिज्य माध्यिस्थम की परिभाषा इस प्रकार दी गई है। दो ऐसा कोई निगमित निकाई, जो भारत से भिन किसी देश में निगमित है, या तीन ऐसी कोई कमपणी, संगम या व्याष्टी निकाई, जिसका केंद्रिय प्रबंध और नियंत्रन भारत से भिन किसी देश में किया जाता है, या चार, विदेशी सरकार, यहां यहु लेकनिया है कि अधिनियम में माध्यस्थम एवं अंतर राष्ट्रिय वानेजिक माध्यस्थम के बीच कोई विभेद नहीं किया गया है। Progressive Construction Limited बनाम लुइस बर्गर ग्रुपे, I.R. 2012 आंध्रप्रदेश अर्तीस, माध्यस्थम के लाब, माध्यस्थम के अनेक लाब हैं जिन में से निम्नानकित मुख्य है, एक सरलेवं दृतगामी प्रक्रिया, माध्यस्थम की प्रक्रिया अत्यंत सरलेवं दृतगामी है, इस भी नहीं होती है, कुल मिलाकर नैसर्गिक न्याय के सिधानतों, Principles of Natural Justice का अनुसरन करना होता है, दो खर्चीली एवं विलंबकारी नहीं होना, माध्यस्थम की प्रक्रिया न तो व्याय साध्य है और नहीं विलंबकारी न्यायालेयों में कार्य की अधिकता के कारण मुकद माध्यस्थम के निप्तारे में काफी समय लग जाता है, तथा व्याय भी अधिक होता है, जबकि माध्यस्थ के समक्षे एक ही विवाद होने से उसका शीग्र एवं कम व्याय में निप्तारा हो जाता है, माध्यस्थम में सामान्यतह माध्यस्थ को चार माह में और अधिनिर तीन पक्षकारों द्वारा माध्यस्थों की नियुक्ती चार, विशेशग्य की सेवाएं विशेक वगवस्तू का निरीक्षन किया जा सकता है जिससे सही निशकर्ष पर पहुँचने में काफी मदद मिलती है. जबकि न्यायालेयों में यह कार्य सामान्यता स्वयम न्यायादीश द्वारा नहीं किया जाकर कमिशनर द्वारा किया जाता है जो उतना उप्योगी सिध नहीं होता। 6. प्रादिकार का प्रतिसिन्हरन माध्यस्थम कार्यवाहियों के दोरान यदी यह प्रतीत होता है कि कोई माध्यस्थ प्रष्ट आचरन या कदाचार मिसकॉंदक्त का दोशी है तो पक्षकार द्वारा उसके प्रादिकार का प्रतिसिंहरन किया जा सकता है, जबकि न्यायादीश के प्रादिकार का इस प्रका प्रतिसिन्हरन नहीं किया जा सकता। तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद वीडियो को लाइक, शेर और कॉमेंट करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाना ना भूले ताकि इस चैनल की सभी अपडेट आप तक सबसे पहले पहुँचें। जए झाल करें पहले पहले तक सबस्सक्राइब कारें पहले जा पहले करें एक दूले वीडियो करें वाले अपड़ीं, झाल झाल